सुप्रीम कोर्ट के दखल के बाद यूपी गेट यानी गाजीपुर सीमा से दिल्ली को जाने वाले रास्तों के खुलने की उम्मीद जगी थी, लेकिन उस पर पानी फिर गया, क्योंकि कृषि के तीन कानूनों के विरोध में पिछले 28 नवंबर से किसान गाजीपुर सीमा पर डटे हैं, मगर वो हटने का नाम नहीं ले रहे हैं। उधर अब भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने भी साफ कर दिया है कि वो सीमा नहीं छोड़ेंगे। अगर 26 नवंबर तक केंद्र सरकार ने उनकी मांगे नहीं मानेंगी तो गांव से प्रदर्शनकारी ट्रैक्टरों के संग दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे प्रदर्शन स्थलों पर पहुंचकर पक्की किलेबंदी करेंगे। इसके जरिए उन्होंने केंद्र को आगामी 26 नवंबर तक का समय दिया है। तब तक तीनों कृषि कानूनों की वापसी और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कानून नहीं बना तो प्रदर्शन को तेज करने का ऐलान किया जाएगा। इसके तहत 27 नवंबर से गांव से प्रदर्शनकारियों के ट्रैक्टरों के साथ यूपी गेट सहित दिल्ली की अन्य सीमाओं पर पहुंचने का ऐलान किया। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद 21 अक्टूबर को राकेश टिकैत ने यूपी गेट प्रदर्शन स्थल पर लगे एक तंबू के पर्दे और कुछ बल्लियों को खोलकर दिल्ली पुलिस पर रास्ता बंद करने का आरोप मढ़ा था। दिल्ली पुलिस ने 29 अक्टूबर को फ्लाईओवर के ऊपर का रास्ता खोलकर संदेश दिया था कि रास्ता उन्होंने नहीं रोका है। बावजूद इसके प्रदर्शनकारियों की वजह से रास्ता नहीं खुला। लोग अब भी यहां से होकर दिल्ली नहीं जा पा रहे हैं।